बिहार के सैकड़ों गांव के पशु एक बहुत ही ख़तरनाक बीमारी से जूझ रहा है। हमें कई जगहों से कॉल आया और सभी जगहों से बस एक ही शिकायत थी कि देखिए, मेरी दरवाजे पर जो गाय बंधी हुई है या फिर मवेशी बंधा हुआ है, उसके बदन में गांठ हो गई है और उस गांठ की वजह से जो मवेशी है, गाय है, बैल है, वो चल फिर नहीं रहा है। पहले हम दो तीन किसान के पास पहुंचे और फिर मवेशी, गाय और बैल जो है उसकी हालात से हम परिचित हुए। हमने तस्वीर खींचा और देखा तो पता चला कि ये लंपी बीमारी है। अब लंपी बीमारी इतनी ख़तरनाक है, इसे अंग्रेजी में बोलते हैं कि lumpy skin disease, lumpy virus के नाम से मशहूर है। और ये वायरस सिर्फ बिहार में ही नहीं है, इससे पहले भी इसकी शुरुआत इंडिया के गुजरात से, फिर राजस्थान से, उसके बाद पंजाब, हरियाणा और फिर जम्मू एंड कश्मीर से, और चलते चलते अब ये लंपी वायरस पहुंच गया है बिहार में। बिहार में एक गांव चैनपुर में अभी हम मौजूद हैं। ये कहानी सिर्फ चैनपुर का नहीं है, लगभग बिहार के सैकड़ों गांव का है। हमने पता किया तो पता चला कि यहाँ जो लगभग 100 से 150 गांव जो आसपास में है, सभी गांव में एक दो चार केसेस हैं। हम पहुँच गए यहाँ पर, देख लीजिए दृश्य के माध्यम से ये गाय है और ये गाय आ, आ, आने वाले वक्त में ये प्रेग्नेंट होने वाली थी और इसी दौरान देखिए इस, इसके बदन में गांठ बन गई है। देखिए दृश्य के माध्यम से देख लीजिए, शरीर के प्रत्येक हिस्से में गांठ बन गई है और यही लंपी वायरस है। और इस वायरस के शिकार कोई गाय या बैल होता है तो आने वाले वक्त में या एक हफ्ते दो हफ्ते का जो दौरान होता है, पीरियड होता है, वो बहुत ही जानलेवा होता है। अगर टाइम पर इलाज नहीं हुआ तो ये मर भी सकता है। गाय के ऑनर अब्दुल गनी साहब हैं। आ, कैसे पता चला आपके गाय को ये जो जो गांठ है, ये गांठ बनी है?
वो तो गांठ देखें जो बिहान होकर उसको लात पर लगाए ना तो थोड़ा थोड़ा चकता चकता उसको निकल गया। निकलने के बाद में खाना पीना सब भी बंद कर दिया। और तो इसके बाद में
कितने दिन पहले कितने दिन पहले आपके गाय के शरीर पर गांठ बनना शुरू हुआ?
आज हो गया है छः पाँच दिन हो गया है पाँच दिन।
पाँच दिन पहले। तो जब गांठ बनना शुरू हुआ था तो उससे पहले क्या लक्षण था? कोई बुखार उखार भी आए थे क्या?
हाँ बुखार आया था।
अच्छा,
बुखार खूब पूरा बुखार।
पूरा बुखार, ये चमक रहे होंगे होगी या फिर थरथरा रही होगी?
हाँ पूरा बुखार। हाँ हाँ थरथराव हाँ, सब चीज़।
अच्छा,
और टांग और पैर। इसके बाद में मन यही हुआ जो आप कैसे करेंगे है ना?
हाँ,
तो डॉक्टर को मंगाए तो दो तीन ठो सुइयो भी वो दिया कहा ठीक हो जाएगा मगर नहीं ठीक नहीं हुआ है ना?
हम्म हम्म हम्म।
अभी तो खाना पीना तो नहीं खा रहा है।
हाँ, इतनी बात है समूचा शरीर जब इसका पूरा अथी हो गया है।
ये जो वायरस है कितने दिनों से ग्रसित है? मतलब एक हफ्ता से पाँच छः दिन से दस दिनों से, कितने दिनों से?
मिला जुला कर रखिए जो आप छः सात दिन हो गया है।
छः सात दिन हो गया। और जो आपने जो इलाज करवाया है इसकी, तो किस डॉक्टर से करवाया है?
डॉक्टर की ना चाहिए कत हाँ लोकले डॉक्टर था।
मतलब ये लोकल ही डॉक्टर था? लोकल डॉक्टर, जो मवेशी का जो डॉक्टर प्रैक्टिशनर, उसी से करवाया आपने?
लोकल। हाँ मवेशी का जो डॉक्टर है वही।
अच्छा, तो अभी स्थिति कैसी है, पहले से बेहतर है या फिर वैसे ही है?
हाँ। वैसे ही तो अभी तो वैसे ही है अब बचेगा तो क्या होगा अब तो जानेगा मालिक है ना।
ये प्रेग्नेंट भी थी क्या? है?
हाँ पूरा हाँ शरीर देखते हैं ना एकदम पूरा फूल गया है।
तो ये एक केस है, इसके बाद आपको दूसरे जगह पर लेकर चलते हैं और जानेंगे कि आखिर वहाँ की क्या स्थिति है। आपने देख लिया, ये मधेपुरा ज़िले के ग्राम पंचायत लक्ष्मीपुर के गांव चैनपुर है और वहाँ की ये दृश्य है। एक जगह अब्दुल गनी गनी साहब के दरवाजे पर अभी मौजूद थे, अब आपको हम दूसरे जगह पर लेकर चलते हैं, वहाँ की स्थिति से भी आपको परिचय करवाते हैं। आइए हमारे साथ। आप दृश्य के माध्यम से यहाँ भी देख लीजिए, यहाँ इस जो बछड़ा है इसके अंदर भी है। क्या नाम हुआ आपका? क्या नाम हुआ आपका?
सविता देवी।
सविता देवी।
हाँ।
और पति का नाम क्या हुआ इनका?
रामविलास हाँ।
रामविलास साहब। ये कब से है आपके लेरू को?
ये आठ रोज से आठ रोज से।
आठ रोज से।
हाँ।
इलाज करवा रहे हैं कहीं से?
हाँ एक हजार के इलाज के लिए
अच्छा, कहाँ से करवाई हैं इलाज आप?
यह बगल में डॉक्टर छै।
होम्योपैथ की एलोपैथिक?
नहीं नहीं एल एलोपैथी।
एलोपैथिक वाला।
हाँ हाँ।
अच्छा अच्छा, आप देख लीजिए, आप दृश्य के माध्यम से इसको दिखा दीजिए, देख लीजिए। अब आपको आगे ले चलते हैं, वहाँ भी हम देखते हैं कि आखिर वहाँ का क्या नज़ारा है। अब हम दूसरे जगह पहुँच गए हैं, वहाँ के दृश्य से आपको हम परिचय करवाते हैं। ये देख लीजिए, ये भी आ, क्या है, ये बैल है, ये बाछा है।
अच्छा। हम्म।
ये कब से ग्रसित है इस बीमारी से?
पंद्रह रोज हो गया है।
पंद्रह रोज हो गया है।
हाँ दो दो डॉक्टर के लगाए हैं कम से कम पैंतीस सौ रुपया दोनों डॉक्टर को दिए हैं।
अच्छा,
अभी तक सुधार नहीं है तो बाद में जो है डॉक्टर कह दिया कि हम सब नहीं होगा आप दूसरा डॉक्टर को दिखाइए।
हम्म, अच्छा,
तो अभी उसको हिफाजत हम किए हैं पानी उनी जो सब बताया उससे हम किए हैं लेकिन संभला नहीं।
नहीं समझा।
नहीं संभला अभी तक वैसे पड़ा है। आठ रोज से मतलब एक गिरा है तो अभी तक गिरे हुआ है।
जो आपने पैंतीस सौ रुपये खर्च किया इसके पीछे, तो दवाई जो किया आपने, तो लोकल जो प्रैक्टिशनर दवा होता है उसी से करवाया है या फिर सरकारी डॉक्टर से?
नहीं लोकले में करवाए हैं।
लोकल से करवाया है।
लोकले दो ठो डॉक्टर से लाए हैं दोनों डॉक्टर को दवाई जो बताया वो हम ला करके दिए और डॉक्टर भी दिया है। और डॉक्टर अपना पैसा ले लिया है। दोनों डॉक्टर बाद में कह दिया कि हम सब नहीं होगा अब अब नहीं होगा।
अब नहीं होगा तो सरकारी डॉक्टर के पास क्यों नहीं पहुंचे?
हमको जानकारी हमको जानकारी नहीं था सरकारी डॉक्टर के पास के हमको जानकारी नहीं था इसलिए हम नहीं गए।
संपर्क नहीं किया उससे? ओ, जानकारी नहीं थी आपको।
जानकारी नहीं थी।
क्या नाम हुआ आपका?
मोहम्मद मस्तान।
मोहम्मद ये चैनपुर वार्ड संख्या दो के अंदर ही पड़ते हैं ना आप? दो वार्ड नंबर दो है ना? वार्ड नंबर दो के अंदर ये मस्तान साहब है, उन्हीं का ये बाछा है। बाछा जो लोग नहीं समझते हैं वो बैल का ही बच्चा होता, हाँ बछड़ा हुआ ये है ना, गाय का बछड़ा हुआ, दो साल का बछड़ा है ये गाय का, है ना।
बैल का दो साल का है।
देख लीजिए इसके ऊपर भी वही लंपी बीमारी का ही असर है। आप दृश्य के माध्यम से देख लीजिए, आपको यहाँ पर देखिए गांठ दिखाई देगा, जो आप जो उजला उजला दिखाई दे रहा है, ये देखिए ये चमड़ी उड़ा हुआ है।
हाँ पूरा जैसे जैसे चचक होता था
चेचक जैसे आदमी में स्मॉल पॉक्स होता है, चिकन पॉक्स होता है, वही है ना, वैसा ही लक्षण है ये।
हाँ उसी तरह से पहले
इसको लंपी बीमारी कहते हैं।
पहले दोनों पैर अगला फूला, पैर फूलने के बाद जो है आगे में जो है पहले पैरे फूला, दोनों आगे के पैर फूला, उसके बाद आगे वाला जो है गर्दन का उसमें पानी भरा।
अच्छा,
पानी भरने के बाद जो डॉक्टर तीन चार ठो सुइया दिया है लगता है, लेकिन उस सुइया से नहीं हुआ तो फिर बाद में जो है अपने से जा कर के खजूरी में पैसे लेके दवाई मंगवा करके एंटीबायोटिक चलाया। एंटीबायोटिक चलाने के बाद जो है फिर एंटीबायोटिक चलाने के बाद जो है नहीं सुधार हुआ तो लास्ट में डॉक्टर कह दिया कि हम सब नहीं होगा, अब दूसरा डॉक्टर को दिखाइए।
इस तरफ आ जाइए, इधर इधर आ जाइए। हाँ, अच्छा,
दूसरा डॉक्टर के लाए तो वो वो सात आठ गो सुई लगाया, पैसा अपना ले लिया। फिर उसको हम फ़ोन पर फ़ोन किए, वो लास्ट में कह दिया कि हम सब नहीं होगा इलाज, दूसरा डॉक्टर दिखाइए। तो उसके बाद जो है अपना जो है पानी उनी से उसको सेक साक किए तो आठ रोज़ से जो है मतलब उसको सेक साक करके, लेकिन सुधार नहीं हुआ तो लास्ट में जो पैसे उसे नहीं था तो हम जो लास्ट में छोड़ दिए छोड़ दिए।
छोड़ दिए इसको। इसका इलाज क्या है आपको आखिर में बताएंगे और कि इस बीमारी से कैसे बचा जा सकता है आपको हम आखिर में बताएंगे। और संबंधित जो पशु चिकित्सालय है जो आपके प्रत्येक प्रखंड में है, पंचायत के अंदर भी कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगा, तो उनसे संपर्क कैसे करना है, क्या इलाज है, क्या ट्रीटमेंट है, आपको हम आखिर में बताएंगे। अब आपको ले चलते हैं दूसरी जगह पर और वहाँ की स्थिति से आपको हम परिचय करवाते हैं। हमारे साथ आप बने रहिए। थोड़ा और आगे बढ़े तो हमें दिखाई दिया, ये देखिए बाछी है सामने में, और इसकी भी स्थिति देख लीजिए सेम वैसा ही है, बिल्कुल पूरा बदन गांठ से भरा हुआ है, हर जगह सिर्फ गांठ ही गांठ दिखाई दे रहा है। और जानकारी मिल रही है कि इसके शरीर पर भी पिछले एक हफ्ता से गांठ बना हुआ है। आ, आपकी गाय है, बाछी है, क्या नाम हुआ आपका?
जी जी। मेरा मोहम्मद अलाउद्दीन।
अलाउद्दीन साहब, कब से है ये? ये इस तरफ साजिए, आठ दिनों से है।
ये आठ दिन हो गया जी।
तो शुरू शुरू में कैसा हुआ इसको?
तो शुरू शुरू में ऐसे निकला, खूब बड़ा लगा था, अभी तो मलिन कुछ हो गया है, बहुत बड़ा, मुंह कान फूल के ढांसा हो गया था इसका, पैर भी फूल गया था चारों।
अच्छा,
आठ दिन से बैठा नहीं है ये, और ना खाया पिया है कुछ, न खाते पीते नहीं है, तो परेशानी है इसके पास में बहुत ज़्यादा, तो देखा जाए।
अच्छा, एक हफ्ता से बैठी नहीं है, ऐसे खड़ी है ये।
खड़ी है, खड़ी है, बैठी नहीं है।
तो शुरुआती दौर में क्या इसको बुखार भी लगी थी?
बुखार, पूरा बुखार था इनको। हाँ नाक, हाँ नाक से, हाँ नाक से पानी नेटा,
कहाँ पर रही थी फिर?
तो कहीं से इलाज नहीं करवा रहे हैं?
समझे? इलाज इस डॉक्टर से दिखाए थे, वो गोली दिया है हेमोपैथ का और सुई दिया है, वो डॉक्टर खुटहा का है।
अच्छा, कहाँ का डॉक्टर है? प्राइवेट डॉक्टर है, सरकारी डॉक्टर के पास नहीं पहुँचे आप लोग?
हाँ प्राइवेट है। जी नहीं, उसके पास नहीं पहुँचे हैं।
नहीं पहुँचे
जी नहीं, जानकारी नहीं था मेरे पास में,
नहीं।
नहीं था।
ये चौथा मामला हमारे सामने आया है। आपको तीन पहले दिखा दिया, ये चौथा है। हम आगे भी देखते हैं आगे क्या मिलता है देखने को, और फिर वहाँ से आपको जानकारी हम देंगे। आप हमारे साथ बने रहिए। आगे बढ़ने के बाद मुझे एक और गाय दिखाई दी और इस गाय के अंदर भी शरीर पर देखिए आप जो ये आ, काला काला धब्बा या फिर गांठ देख रहे होंगे, देख लीजिए, आप जूम करके दिखा दीजिए। इस गाय के शरीर पर भी गांठ बनी हुई है। अब इसका जो मालिक है उनसे पूछते हैं कि आखिर इन्होंने कैसे कंट्रोल किया। हालांकि ऐसा बताया जा रहा है कि इस गाय की भी स्थिति बदतर थी, लेकिन कहीं से ये इलाज कर रहे थे और समय पर इलाज कर लिया इन्होंने, इसके वजह से ये गाय इसकी बच गई है और पहले से अब अच्छी हो गई है, गाय तंदुरुस्त दिख रही है। हालांकि अभी भी खतरा टला नहीं है। आपको दिख रहा होगा इसके शरीर पर भी वही गांठ बनी हुई है। आप जरा सा इधर आ जाइए, आपका ही गाय है?
हाँ हमारे हैं।
अच्छा, तो आ, जो शरीर पर गांठ बनी हुई है, कब से बनी हुई थी गांठ?
ये लगभग दस रोज हो गया।
अच्छा,
और ये इलाज जो हुआ है चरैया वाले जिसका नाम रविंदर मुखिया है उसको बुला करके लाए ना तो वह मात्र तीन ठो इसको इंजेक्शन दिया।
हम्म हम्म
इसके बाद इसको दवाई लिख दिया खजरी वहाँ क्या कहता है हेमोपैथी से। तो हेमोपैथी से दवाई लाए तो आठ रोज से चल रहा है फिर। और अभी आज फिर लाए हैं दो गो शीशी। वो फिर अभी आठ दस रोज फिर चलेगा बाद तक।
कितना खर्चा हो गया इस पे?
खर्च तो सोलह ठो इंजेक्शन दिया था उसमें कुछ भी नहीं हुआ था। बाद बाकी ये चरैया वाले जो तीन इंजेक्शन
इंजेक्शन सोलह ठो पड़ा है इसको।
हाँ वो दाऊद डॉक्टर दिया था। बाद बाकी जो था ये रविंदर आया तो तीन इंजेक्शन दिया। सोलह के सत्रह अठारह उन्नीस उन्नीस हो गया। इसके बाद रविंदर का इसको सुई नहीं लगा नहीं लगेगा तो इसका शरीर ख़त्म हो जाएगा। और इसको हम क्या कहते हैं हेमोपैथी से चला रहे हैं तो हेमोपैथी का दवा इसको दिलवाया है। उसी हाँ हेमोपैथी से ये सही है और धीरे धीरे सही होते जा रहा है।
होम्योपैथिक से। अच्छा, क्या नाम हुआ आपका?
मोहम्मद खलील।
मोहम्मद खलील साहब। तो खलील साहब का कहना हुआ कि हमने किसी और प्राइवेट डॉक्टर से इलाज करवाया था इसकी, तो कितनी सुई दिया था उन्होंने?
सोलह सुई दिया था उन्होंने। तो सोलह इंजेक्शन देने के बाद भी गाय तंदुरुस्त नहीं हो रही थी, तो इन्होंने किसी और व्यक्ति को पकड़ा, वो भी प्राइवेट डॉक्टर ही है, कोई सरकारी डॉक्टर नहीं है। प्राइवेट जो प्रैक्टिशनर होते हैं, पशु चिकित्सक जो होते हैं प्राइवेट, तो उन्होंने उनसे ही इन्होंने इलाज करवाया है और ससमय इलाज होने के बाद ये तंदुरुस्त होती हुई दिख रही है। हालांकि अभी तक ये जो, जो ख़तरा है, ख़तरा टला नहीं है। ये देखिए अभी भी इसके मुंह पर आपको जो गांठ बनी हुई है, देखिए। अब आपको एक जगह और लेकर चलेंगे जहां पर भी इसी तरह का मामला सामने आया था, लेकिन जो इसके जो मालिक थे, जो किसान थे, वो सजग थे और सजग होने की वजह से उन्होंने भी इस जो बीमारी है उस पर काबू पाने में कामयाबी हासिल की है। उनसे हम पूछते हैं कि आखिर वहाँ पर क्या कुछ हुआ था। हालांकि इस तरह की बीमारी आपको सिर्फ यहाँ की नहीं है, पूरे प्रदेश के अलग अलग हिस्सों की है, अलग अलग गांव की है। हर जगह हम नहीं पहुंच पाएंगे, लेकिन एक जगह की आपको दृश्य हम दिखाते हैं और उससे बचने क्या उपाय है वो भी आपको बताते हैं। हमारे साथ आप बने रहिए। चलिए कहीं और पर।